हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel Crypto with Vishal. तो फ्रेंड्स, मार्केट के बारे में अगर हम लोग बात करें तो करंटली जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो बिटकॉइन थोड़ा सा अगेन स्टेबिलिटी के साथ हल्का हल्का कछुए की स्पीड से जो है यहाँ पे आगे बढ़ता हुआ चल रहा है। और अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो बिटकॉइन 46,600 और 500 की रेंज में यहाँ पे चल रहा है। अच्छी चीज़ ये है कि जो एक बड़ा डाउनफॉल हुआ था उसके बाद से एक एरिया है, एक चैनल है बिटकॉइन अभी उसी के अंदर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, जो कि एक तरीके से देखने में अच्छी न्यूज़ इसलिए है क्योंकि उस ड्रॉबैक के बाद एक बार उम्मीद थी कि शायद एक और हमें ऐसा डिप देखने को मिले और उसके बाद शायद ये 46 और 45,000 पे ना रुक के सीधा फिर से 40,000 की तरफ बढ़ जाए। पर अच्छा ये रहा कि फिलहाल बीटीसी वहां तक नहीं पहुंचा है। न्यूज़ के बारे में फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करें तो उससे पहले टेलीग्राम के ऊपर अगर आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वहाँ पे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी मेरे पास अपडेट आते हैं वो सबसे पहले मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को टेलीग्राम पे दे सकूँ। इसके अलावा कोई भी मेरे पर्सनल थॉट होते हैं वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। और सबसे ज़रूरी, बहुत ही जल्दी हम लोग गिव अवे स्टार्ट करने वाले हैं कॉइन्स का, जहां पे आपको अलग-अलग कॉइन्स जो है वो कुछ कॉन्टेस्ट करेंगे हम लोग, और उस कॉन्टेस्ट के जो भी विनर होंगे उनको अलग-अलग जो कॉइन्स है हम लोग देंगे। कौन से कॉइन है वो सब अभी हम लोग काम कर रहे हैं, उस पर कॉन्टेस्ट किस तरीके से होंगे उन सब पे काम चल रहा है। तो आप जल्दी से जल्दी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मेरे टेलीग्राम के चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहीं से जाइएगा। यूजर नेम देख लीजिएगा क्या है। अगर आप सर्च करके जा रहे हैं तो स्कैमर्स के चैनल भरे हुए हैं। आप डालेंगे Crypto with Vishal underscore official, आपको ऑफिशियल से भी एक चैनल मिल जाएगा। तो प्लीज लिंक से कोशिश करिएगा ज्वाइन करने की। हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मैंने एक नहीं ऐसे तीन तीन लिंक दिए हुए होते हैं, वहां से ज्वाइन कर लीजिए, या फिर हमारे बैनर पे अगर आप जाएंगे तो वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर सर्च करके ज्वाइन कर रहे हैं तो हमेशा हैंडल को चेक करिएगा, Crypto with Vishal underscore official होना चाहिए, ऑफिशियल नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे स्कैमर हैं जिन्होंने ऑफिशियल का जो एल है इसको दो लगा दिया हुआ है, तो गलती से जो है आप स्कैमर के जो चैनल है वहां पे ऐड हो जाएंगे। तो प्लीज इससे बच के रहिएगा। चलिए जी, न्यूज के बारे में फ्रेंड्स हम लोग सबसे पहली यहाँ पे जो बात करते हैं वो कर रहे हैं यहाँ पे सोलाना के बारे में। सोलाना में लोग हैरान है, परेशान है कि यार सडनली पंप क्यों हो रहा है, क्योंकि सोलाना की कुछ पीछे न्यूज आई थी जिस वजह से पंप हो रहा है वो। इंपॉर्टेंट चीज कुछ और है जो मुझे आप लोगों को अभी बतानी है। यहाँ पे एक्सेस इन्फिनिटी का आप लोगों ने नाम सुना होगा, हम लोगों ने कई बार न्यूज में कवर किया है ऑलरेडी एक्सेस इन्फिनिटी को, एक गेमिंग के बेस पे, जहां पे सिंपल कॉन्सेप्ट है कि आप जाएंगे गेम खेलेंगे और अर्न करेंगे। इस कॉन्सेप्ट के बेस पे एक्सेस इन्फिनिटी को बनाया गया था। और आप जानते हैं कि उसका प्राइस अभी कहां पंप कर रहा है। एक कॉइन जो बहुत इस तरीके से स्टार्ट हुआ था जिसके बारे में सोचा जा रहा था कि ये क्या है, किस, क्या इसका यूज केस होगा, पर आज की डेट में वो मून पे चला गया हुआ बिल्कुल। उसी तरीके का एक गेम सोलाना के डीफाई पे बनने जा रहा है। बहुत बड़ा अपडेट है। क्यों अपडेट है वो मैं आपको बताता हूँ। खाली सोलाना, अगर आप जानते हैं सोलाना को तो उसको नॉर्मली नाम दिया जाता है इथीरियम किलर। इथीरियम की जो टक्कर है वो सोलाना के साथ है, और जो सोलाना ने अभी रैली बनाई है रिसेंटली वो एक्चुअल में इथीरियम की तरह ही रैली बन रही है। तो और ज़्यादा यहाँ पे सोलाना और इथीरियम का जो है कंपैरिजन स्टार्ट हो जाता है। अब आप सोचिए कि एक्सेस इन्फिनिटी का जब वो गेम आया उसका प्राइस इतना बढ़ गया, तो अब जब सोलाना पे वो गेम आएगा तो सोलाना का प्राइस कहाँ जाएगा। ऑलरेडी सोलाना जो है वो बिल्कुल हाई पे जो है यहाँ पे चल रहा है। अगर हम सोलाना की यहाँ पे बात करें तो आप देख सकते हैं कि अभी जो डिप आया था वो डिप के बाद भी बहुत अच्छे से सोलाना ने यहाँ पे रिकवर किया। 130 के कर, 130 32 पे पहुंचा था और हाईएस्ट इसका यहाँ से फिर 214 की तरफ गया है। तो आप अब ये सोचिए कि जब वो गेम आएगा तब सोलाना का जो प्राइस है उसका क्या होगा। फिलहाल गेम के बारे में खाली अपडेट है, अभी जो उसकी लॉन्चिंग है वो नेक्स्ट ईयर होने वाली है। अभी के लिए जो इन्वेस्टर है उनको खाली टेस्ट करने के लिए दिया जाएगा और जो इनका लॉन्च करने का प्रोग्राम है, प्लान बन रहा है, वो बन रहा है यहाँ पे नेक्स्ट ईयर का। यही ओवरऑल जो न्यूज़ है यहाँ पे सोलाना के लिए अच्छी है और ये एक तरीके से ये भी बता रही है कि हमें आइडियली को अभी सोलाना को कुछ टाइम के लिए और होल्ड करके रखना चाहिए, क्योंकि हो सकता है आने वाले टाइम में आपको जो शायद आप लोगों ने सोचा भी नहीं है उससे आगे सोलाना नेक्स्ट ईयर तक पहुंच चुका हो। रिस्क है थोड़ा सा होल्ड करने में, क्योंकि आगे का पता नहीं, एक साल के लिए किसी कॉइन को होल्ड करने में, पर सोलाना के अंदर वो पोटेंशियल है कि आप उसे होल्ड करके रख सकते हैं। इसके बाद की अगली न्यूज़, कल ध्यान होगा आप लोगों को, एक वीडियो मैंने कवर किया था जहां पे मैंने आप लोगों को क्रिप्टो बिल के बारे में बताया था। तो कल बेसिकली दो इंपॉर्टेंट वीडियो थे, एक कॉइन क्रेड के बारे में था, तो अगर आपने कॉइन क्रेड के बारे में नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, इंडियन ऐप है जहां पे आप क्रिप्टो के जो कूपन्स है उनको, सॉरी क्रिप्टो के जो कॉइन्स है उनको बाय कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने एक न्यूज़ आपको और बताई थी इंडियन बिल से रिलेटेड। मैंने आपको वो टाइम पे बोला था कि गवर्नमेंट क्या प्लान कर रही है और उसी का एक और यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। यूएस का क्रिप्टो एक्सचेंज है क्रॉस टावर, इंडिया में एक्सपेंड कर रहा है। अब आप ये चीज सोचिए कि जिस कंट्री के अंदर अभी तक यही नहीं पता कि बिटकॉइन जो है वो क्या क्रिप्टो क्या लीगल है कि नहीं है, क्या क्रिप्टो पे बैन लगने वाला है नहीं लगने वाला है, जब ये सारी की सारी चीजें दिमाग में चल रही होंगी तो क्यों कंपनीज आके अपना पैसा यहां पे लगा रही हैं। दो रीजन है इसके, एक तो इंडिया का जो मार्केट है वो ट्रस्ट मी हर एक क्रिप्टो एक्सचेंज इस समय प्लान कर रहा है इसी चीज़ के बारे में कि यार इंडिया के अंदर कुछ करें, क्योंकि स्कोप बहुत ज़्यादा है। जब मेरी पर्सनली जो मैं एक्सचेंजेस हैं जिनको जानता हूँ, मेरी वहाँ के जो मैनेजर्स हैं उनसे बात होती है, हर कोई ये बोलता है कि जो उनके हेड ऑफिसेज हैं उन्होंने बोला हुआ है कि हमें इंडिया में जितना भी स्पेंड कर सके करो उतना, हमें बस एक्सपेंड करना है इंडिया के अंदर, क्योंकि कंट्री बहुत बड़ी है। और उसी का एक और हमें प्रूफ यहाँ दिख रहा है क्रॉस टावर का। तो क्रॉस टावर यहाँ पे ऑलरेडी पैंतीस लोगों को इन्होंने बताया कि इन्होंने ऑन बोर्ड कर लिया हुआ है और इसको एक्सपेंड करके ये लोग सौ हंड्रेड पीपल करने वाले हैं नेक्स्ट छः महीने और नौ महीने छः महीने के अंदर। तो एक अच्छी और पॉजिटिव साइन है ये कि यार इंडिया के अंदर अभी ये सारी डेवलपमेंट यहाँ पे हो रही है। एक चीज़ और थी फ्रेंड्स, मेरा थोड़ा सा गला जो है ख़राब है, तो हो सकता है कई बार थोड़ा सा इचिंग भी हो रही है, तो आप लोगों को वॉइस में कई बार हो सकता है थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पे देखने को मिले। Next news, El Salvador. El Salvador बहुत टाइम से जो है न्यूज़ में बना हुआ है। तो न्यूज़ बेसिकली जो ये है कि वो ये है कि एल सल्वाडोर का जो सबसे बड़ा बैंक है, जो अभी तक उनकी करेंसी में डील करता था, जब वहां पे बिटकॉइन लीगल हुआ तो उसको कोई ऐसा सिस्टम चाहिए जिससे यूएस डॉलर को कन्वर्ट किया जा सके या फिर ऑपोजिट इसका किया जा सके क्रिप्टो में। इसके लिए इन्होंने फ्लेक्सा के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप है जो अपनी वो करने जा रहे हैं। तो फाइनली एल सल्वाडोर का सबसे बड़ा बैंक, इसका नाम जो है वो कुछ प्रोनाउंस करना थोड़ा अलग सा है तो मैंने सोचा इग्नोर करो उसे। तो फ्लेक्सा के साथ ये लोग पार्टनरशिप यहाँ पे कर रहे हैं। तो जो न्यूज़ है वो बेसिकली ये है कि यूएस डॉलर को क्रिप्टो में कन्वर्ट करने के लिए या फिर क्रिप्टो को यूएस डॉलर में कन्वर्ट करने के लिए, जिससे यूजर्स जो हैं इस बैंक के उनको इजी पूरे का पूरा प्रोसेस लगे, उसके साथ ये लोग फ्लेक्सा के साथ बात कर रहे हैं। बात भी क्या कर रहे हैं कि ऑलमोस्ट हो गई है बात पूरी, इसको प्रोसेसिंग में डालने वाले हैं। और अच्छी चीज़ यहाँ पे एक ये रहेगी कि जो इसकी ट्रांजैक्शन फीस है वो बहुत ज़्यादा कम रहने वाली है। तो एल सल्वाडोर के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है यहाँ पे। मास्टर कार्ड बड़ी न्यूज़ है ये भी, क्योंकि मास्टर कार्ड आए दिन कुछ ना कुछ क्रिप्टो में दिखाता रहता है हमें कि भाई मेरा क्या स्टैंड है क्रिप्टो को लेके। अगेन यहाँ पे इसने एक बड़ा काम किया है। तो बेसिकली ये क्रिप्टो का आउटलेट, फॉरेंसिस आउटलेट है जिसका नाम है सिपर ट्रेस। तो मास्टर कार्ड ने यहाँ पे सिपर ट्रेस को बेसिकली एक्वायर किया है। आए दिन जैसा कि मैंने बोला मास्टर कार्ड को जब भी कुछ दिखाने को मिलता है कि भाई उसका क्या स्टैंड है, वो क्या चाहता है क्रिप्टो को लेके, क्या उसको सोचना है, वो आपको आए दिन यहाँ पे प्रूफ करता रहता है। माइक्रो का आ, मास्टर कार्ड बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि मास्टर कार्ड डायरेक्टली आपके पेमेंट से डील करता है। कार्ड है बहुत बड़ा और वर्ल्ड लेवल पे उसका यूज हो रहा है। तो एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन का क्रिप्टो में आना एक बहुत पॉजिटिव साइन यहाँ पे फिर से लेके आता है हमें कि यार आने वाला जो टाइम क्रिप्टो का होने वाला है वो बहुत पॉजिटिव होने वाला है, क्योंकि इस तरीके के इंस्टीट्यूशन मास्टर कार्ड जैसे, देखिए एक कंपनी अगर Crypto में इन्वेस्ट करती है वो अलग बात है, क्योंकि उस कंपनी का जो मेन काम है वो फाइनेंस से रिलेटेड नहीं है, वो आ सकती है Crypto में। पर एक ऐसी कंपनी जो फाइनेंस से रिलेटेड है, जिसका काम एक्सचेंज का है, उसका Crypto में आना और Crypto की इस तरीके से चीज़ों को एक्वायर करना बड़ी चीज़ है। आने वाले टाइम में जब माइक्रो मास्टर कार्ड में, गलती से मेरे मुंह से बार बार माइक्रो, एक्चुअली माइक्रो स्ट्रेटेजी की वजह से मेरे से माइक्रो निकल रहा है यहाँ पे, तो जो मास्टर कार्ड है बेसिकली आने वाले टाइम में जब Crypto को वो अपने वहाँ पे कुछ लेके आएंगे अपने सिस्टम के अंदर कि हाँ आप यहाँ से Crypto के कुछ भी हर कंट्री के अंदर ट्रांजैक्शन करते हैं, I am sure ऐसा आने वाले टाइम में होगा। जब ये चीज़ आए तब वो सारे रेगुलेशन को फॉलो कर रहे हो, उसके लिए ये जो पूरे का पूरा एक्वाइजेशन है ये हुई है। क्यों? क्योंकि सिपर ट्रेस ऑलरेडी ये सारे के सारे जो रूल्स हैं जो Crypto के लिए ज़रूरी हैं, जो Crypto की गाइडलाइन है उसको ऑलरेडी फॉलो कर रहा है। तो आप अगर ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को एक्वायर करते हैं तो ऑलरेडी आपके पास भी वो सारी चीज़ें अपने आप आ जाएंगी जो चीज़ें ज़रूरी होंगी Crypto के रेगुलेशन के लिए, जो चीज़ें ज़रूरत होंगी Crypto की गाइडलाइन को फॉलो करने के लिए। तो मास्टर कार्ड को ऑटोमेटिकली वो मिल जाएगी, जिसकी वजह से ये जो है पूरे का पूरा प्रोसेस यहाँ पे हुआ होगा। चलिए जी, एक बार दोबारा हम लोग चलते हैं हमारे मार्केट की तरफ और मार्केट का क्या हाल चल रहा है उस पर भी एक बार हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो एक्सचेंजेस में आते हैं और यहाँ पे बेसिकली हमारे जो टॉप गेनर हैं और जो नए यहाँ पे लिस्टेड हुए हैं वो दिख जाते हैं, पर उससे ज़्यादा हम लोग डायरेक्टली यहाँ पे बात करते हैं। तो देखिए जो इंपॉर्टेंट कॉइन्स है हमारे पास, इथेरियम जो है ठीक चल रहा है, पर जो डाउनफॉल आया है उसके बाद अभी इसको भी रिकवर होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है। यहाँ पे डॉट ने यहाँ पे जो है अच्छा परफॉर्म करा है। डॉट के बारे में हमेशा से मैं पर्सनली मैं बड़ा पॉजिटिव रहता हूँ, क्योंकि मुझे है भरोसा कि आने वाले टाइम में जो डॉट है, पुल का डॉट है, गेम चेंजर होगा होगा। लिंक डेफिनेटली पोटेंशियल है लिंक के अंदर भी और उसी रास्ते पे चल रहा है। एडा के बारे में अगर आप लोग बात करें तो एडा भी बिल्कुल जो है वो सही जगह पे चल रहा है। मॉर्निंग में फ्रेंड्स एक टेलीग्राम चैनल पे मैंने एक कॉइन था जिसके बारे में बात करी थी, तो एक बार हम लोग उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो मैंने बात करी थी यहाँ पे FTM के बारे में। एक बार हम लोग फैंटम पे चलते हैं, फैंटम की भी बात कर लेते हैं। तो एक छोटा सा कॉल दिया था मैंने जो मेरे को एनालिसिस के बाद यहाँ पे समझ में आया। फैंटम के बारे में पीछे के टाइम में काफ़ी सारा जो है यहाँ पे चीज़ें आई हैं निकल के। इसका चार्ट थोड़ा सा अलग है, चलिए कोई बात नहीं, हम लोग इसी में बात कर लेते हैं। तो फैंटम के बारे में जो मैंने टेलीग्राम चैनल पे मेरे डाला था, तो एक मैंने डाला है छोटा सा कॉल, अगर आपको लेना है आप ले सकते हैं। ड्यूरेशन ध्यान रखेंगे 15 डेज़ का है, शॉर्ट टर्म पे मत करिएगा। शॉर्ट टर्म पे मुझे नहीं पता क्या होगा, एक या दो दिन के लिए लिया आपने तो मार्केट गिरा तो आपको नुकसान यहाँ पे हो सकता है, पर मैं यहाँ पे थोड़ा लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूँ। लॉन्ग टर्म नहीं है एक्चुअली, मैं पंद्रह दिन की खाली बात कर रहा हूँ। तो जो मेरा एक्सपेक्टेशन इसका एंट्री प्राइस है आपका, जो बाय प्राइस आपका रहेगा वो रहेगा अराउंड डॉलर का, एक 1.6 डॉलर पे लगा सकते हैं। और 15 दिन का बहुत ही सेफर साइड मैंने आपको बताया है, ये प्राइस ये रखा है मैंने यहाँ पे 2.5 डॉलर का, मतलब 1.6 पे एंट्री लेनी है और ज़्यादा यहाँ पे लालच करे बिना चुपचाप आपको निकल जाना है, क्योंकि उसके बाद जो है आपका यहाँ पे नुकसान जो है वो हो सकता है। तो 1.6 पे एंट्री लेंगे, 2.5 पे निकल जाएंगे 15 दिन के अंदर, जो मेरा एक्सपेक्टेशन है यहाँ पे एफटीएम के लिए। तो अगर एफटीएम की आपने रिसर्च करी है, आप लेना चाहते हैं, एक कॉल यहाँ पे लेना चाहते हैं, तो एक एफटीएम के लिए 15 दिन का कॉल यहाँ पे ले सकते हैं। इस तरीके की चीज़ें अक्सर मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर करता रहता हूँ। तो ये था फ्रेंड्स ओवरऑल हमारा मार्केट के बारे में अपडेट। एडा के बारे में भी चिंता बनी हुई है क्योंकि डेट बहुत जल्दी आने वाली है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की, और हमारा जो एक्सपेक्टेशन था वो यही था कि ये जो टाइम चल रहा होगा इस टाइम पे जो एडा है वो पीक पे चल रहा होगा, पर मार्केट जब गिरा तो फिर फिलहाल के लिए उस पर तो हम लोग कुछ कर नहीं सकते। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं और आगे भी इसी तरीके के मीडिया वीडियोस देखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.